हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ, एक अजीबोगरीब जानकारी। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में एक ऐसा विभाग है जिससे पहले भर्ती विज्ञापन जारी किया था, उस पद पर भर्ती हुई नहीं कि उसी पद पर और भर्ती विज्ञापन जारी कर दिया और कहीं ना कहीं बेरोजगारों पर जो उनकी आग जल रही है उस पद पर भर्ती की, उस पर घी का काम किया इस पद को निकालने से। बात है वन विभाग की। जी हाँ दोस्तों, इस पर हम बातचीत करेंगे। साथ में 20 पदों पर जो संविदा भर्ती विज्ञापन निकला है उसका पूरा आयु सीमा और चयन प्रक्रिया कैसी, उस पर भी हम बातचीत करने वाले हैं। तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं वन विभाग के एक लापरवाही बोल सकते हैं, क्योंकि वन विभाग ने, आपको बताना चाहूँगा, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, ये खबर पाँच महीने पहले दैनिक भास्कर के अखबार में छपा था, जिसमें बताया गया था कि फॉरेस्ट गार्ड में दो सौ इक्यानवे पदों पर भर्ती को मिली मंजूरी, फिजिकल सितंबर में, फिर लिखित एक पद पर होंगे 560 दावेदार। ये खबर जो है दो जो है पाँच महीने पहले छपी थी, जिसमें बताया गया था कि सितंबर में ये सारी चीज़ें होंगी, पर अभी तक कुछ भी आगे प्रोसेस नहीं हो पाया, चाहे वो आरक्षण की वजह से हो या अन्य कारण हो। और उसी के मद्देनज़र फिर बोल सकते हैं आग में घी का काम किया, भर्ती विज्ञापन फिर जारी कर दिया, जैसे कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। यहाँ पे एक एक पद जारी किया गया है, एक बास्केटबॉल में पुरुष के लिए और एक लॉन टेनिस में एक पद महिला के लिए। और ये जो है वन मंडल अधिकारी रायपुर वन मंडल के तहत जारी किया गया है, अनारक्षित खेल कोटा के तहत है। योग्यता तो आप सभी को मालूम है कि क्या है, मान्यता प्राप्त हायर सेकेंडरी बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। शारीरिक ऊंचाई जो है वो जो चूँकि ये सामान्य वर्ग के लिए है तो 79 सेंटीमीटर न्यूनतम और महिला के लिए 74, 74 सेंटीमीटर न्यूनतम होनी चाहिए। सीने का फुलाव पुरुषों के लिए 5 सेंटीमीटर न्यूनतम होनी चाहिए। और मिनिमम आयु सीमा है अठारह वर्ष और मैक्सिमम जो है 40 वर्ष तक है। इसके साथ ही आगे जो है पूरा चीज़ आपको इसका पीडीएफ हम आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। तो बात ऐसी कि ये भर्ती निकल गई, अच्छी बात है, परंतु पुरानी भर्ती का क्या जो दो सौ इक्यानवे पदों पर निकली हुई है। अभ्यर्थी सवाल तो यही करेंगे कि क्या हुआ दो सौ इक्यानवे पदों की फॉरेस्ट गार्ड भर्ती का, और वन विभाग की लापरवाही यहाँ पे नज़र आ रही है। कम से कम अभ्यर्थियों को एक जो टाइम टेबल है वो उनको दे देना चाहिए, जिससे कि वो उसके तहत पूरा समर्पित भाव से उसकी तैयारी करें।
इसी वजह से कहीं ना कहीं ये जो पद है वो आए, अच्छी बात है, परंतु जो पुरानी भर्ती है पहले वो कंप्लीट हो, उसके बाद जो नई भर्ती आ तो कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों में भी खुशी की लहर होगी। बात करते हैं 20 पदों पर जो संविदा भर्ती है तो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। ये है कार्यालय कलेक्टर सह अध्यक्ष डब्ल्यूसीडीसी जल ग्रहण प्रकोष्ठ जिला बिलास बीजापुर, जहाँ पे डब्ल्यू डी टी सदस्य यांत्रिकी, आजीविका, समूह विकास, डाटा एंट्री ऑपरेटर और जो अलग अलग जो सचिव है वो और लेखापाल सह डाटा एंट्री ऑपरेटर, टोटल 20 पद है। सैलरी भी आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा सत्ताईस हज़ार चार सौ सात सौ चालीस, साथ में मिनिमम पाँच हज़ार जो सचिव है उनके रहेंगे। अब अगर हम बात करें कि अच्छी बात यह है कि इसमें पर्टिकुलर ये नहीं कहा है कि बीजापुर के मूल निवासी हो, यहाँ पे स्पष्ट कहा है कि भैया आपको छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए, बस यही कहा है। तो ये अच्छी बात है कि छत्तीसगढ़ के कोई भी ज़िले में हो आप, आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। सबसे पहले बात करें लेखापाल सह जो पद है, लेखापाल सह डाटा एंट्री ऑपरेटर एक पद है, बीस हज़ार नौ सौ रुपये सैलरी है। और जो इसकी योग्यता है उसकी बात करें तो मान्यता प्राप्त संस्था से कंप्यूटर में डिप्लोमा अथवा डिग्री सामान्य प्रशासन विभाग के पत्र क्रमांक ये बताया गया है और उल्लेखित संस्थाओं द्वारा जारी प्रमाण को ही मान्य दिया जाएगा। किसी भी संस्था से टेली में न्यूनतम छः माह का डिप्लोमा, किसी भी चार्टेड अकाउंट में से एक वर्ष का आर्टिकलशिप का अनुभव। साथ में अगर हम बात करें योग्यता का जो है सत्तर प्रतिशत जोड़ा जाएगा, कंप्यूटर का पंद्रह प्रतिशत पंद्रह नंबर, शासकीय अथवा अनुभव जो वेतनमान का अनुभव है पंद्रह नंबर, उक्त अनुभव में पंद्रह अंक का विभाजन होगा जिसमें कि न्यूनतम पाँच अंक तीन वर्ष के लिए दिए जाएंगे और पाँच वर्ष तक का अनुभव के लिए दस अंक दिए जाएंगे और पाँच वर्ष से अधिक है तो उनको पंद्रह अंक दिए जाएंगे। इस प्रकार से सत्तर पंद्रह पंद्रह में ये विभाजित है और अंतिम तारीख है बीस मार्च तक इसमें आप फॉर्म जम है जमा कर सकते हैं। याद रखिएगा यहाँ पे जो टोटल पद है, पदों की संख्या एक है जो अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। ठीक है, बात करते हैं अगला पद, जैसा कि और इसकी पूरी जानकारी, इसका जो पूरा डिटेल है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से ज्वाइन हो जाइए। अब बात करते हैं डब्ल्यू टी सदस्य यांत्रिकी, आजीविका और समूह विकास, इन तीनों की सैलरी सत्ताईस हज़ार सात सौ चालीस है और तीनों के जो पद है वो दो दो पद है। इसके अलावा लेखापाल सह एंट्री ऑपरेटर इसके भी दो पद है और जो है बीस हज़ार नौ सौ है। अब अगर इसका जो पूरा जो आपको डिटेल देखना है तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पे आपको फॉर्म फिलअप करने का जो पूरा पत्र है वो भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा जो सचिव है, ग्यारह पद जो सचिव है वो जिसकी सैलरी पाँच हज़ार है, उसकी भी जो जानकारी है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी। तो जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं, जिनको नौकरी की अति आवश्यकता है, वो बिल्कुल इसमें फॉर्म भरिएगा, क्योंकि ये पूरे छत्तीसगढ़ के लिए अभी तक ऐसा निकलता था कि सिर्फ उस ज़िले वालों के लिए जो है वो रिज़र्व कर दिया जाता था, लेकिन अभी इसको खोला गया है कि छत्तीसगढ़ के आप कोई भी ज़िले में हो, आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। अब रही बात, बहुत सारे लोग सवाल कर रहे थे कि फॉरेस्ट गार्ड भर्ती का, तो सही बात है, फॉरेस्ट गार्ड भर्ती पर जैसे ही अपडेट आपको दिया जाएगा वो आपको मिल जाएगा, लेकिन याद रखिएगा समय बहुत कम ही मिलेगा आप सभी को कोई भी भर्ती परीक्षा के लिए। और जो खबर पता चल रही है वो कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छी खबर है आप सभी के लिए आने वाले समय के लिए। तो फिलहाल बस आप लोगों को यही कहूँगा कि अच्छे से पढ़ाई करिए और शानदार तरीके से पढ़ाई करिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। ये पूरी जानकारी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पॉजिटिव रहें।